पटना सिटी में लगतार पांच दिन में पांच हट्ट्या के बाद आज जन अधिकार पार्टी ने पटना सिटी चौफ पर एक दिवसे धरना प्रजशन कर प्रसासत से अपराधियों पर नकेल कस्ती और सिटी में लो आइन आटर बहाल करने की मांग की है जन अधिकार पार्टी के युवा ध्यक्ष राजू दानवेर ने साफ तोर पे कहा कि अगर प्रसासन सिटी में अपराधियों के तैंडप को शांत कर शांती बहाल नहीं करेगी तो जन अधिकार पार्टी प्यपग अंदोलन करेगी उन्होंने कहा कि हमारे राष्ट्य अध्यक्ष श्री पपुयादक जी ने साफ तोर पे कहा कि हत्यारे को फासी पर लटकाने की जरूरत है दानवीर ने कहा कि डवर इंचन की सरकार ने बिहार को क्राइम के मामने में कास्मीर से पद्दर बना दिया है प्रदेश में अपराधियों और पुलिस दोनों की शिकार आमब निर्दोस चनता हो रही है इस धर्णा में कई जाप के निताव पदधिकारी एबं कारे करता मुझूद रहे बिहार न्यूज लाइफ एंकर निती सिंग के साथ पटना सिटी से आधर्शिंग के रिपोर्ट बिहार कार हाए हाए पक्ना सिटी में खूर की होली क्यों जवाब दो पांच दिन में पांच हत्या क्यों जवाब दो पुलिस पसासन हाए हाए पुलिस पसासन का हाथ खाली क्यों जवाब दो सभी हत्यारों को फांची दो पिर्दको न्याय दो हत्यारे को फांची दो जड़तिकार पांची चिंगापा पुलिस पसासन हाए हाए जिस तरह से क्टना सीटि में पांच दिन में पांच हत्याए है श्रीग गोविंज जी महराज जी की धर्ती पटन-देवी मा की धर्ती पर जिस तरह से रक्त रंजित है आप राधियों का टांदव है वेवसायों में जो भी बैपारी है सभी में खौप है आज ये मजबूर कर दिया है यहां मदधर्ना करने के लिए अधर्मिय पप्पू यादव जी के निर्देशा अनुसार हम लोगों ने एक दिवस्य धर्ना दिया है ताकि जो भी यहां पर पट्ना सीटी बासी है वो भय मुक्थ हो अपराद मुक्थ हो क्यूंकि ये परसासन का हाथ खाली है पांच हत्याये हुए है आप राधी कहा है परसासन जवाब नहीं दे रही है यही पतना सिटि जो एक हजार करोड रूपय का टेक्स भढ़ती है पुरेशिया में परचूंड का बेवसाईय यहां फेमस है सबसे बड़ा बेवसाईय और यहां बैपारियों में खौ uniqu है अप्राधियों अप्राधी का खौप है अपराधी में परसासन का खोपी कतम हो गया है बिहार सरकार सराब खोजवाने में ब्यस्त है अपराधी खोजवाने में ब्यस्त नहीं है सबसे बड़ी बात कि हम लोगों की मांग है कि जो भी अपराधी है उनको फासी की सजा हो इस पिडी ट्राइल के तहत उनकी सजा हो और साथ में जितने भी आप राधी है उन सब को सलेंडर किया जाए और पटना सिटी को भैमुक्त आप राध मुक्त किया जाए यदि परसासन हमारी मागों को पूरी नहीं करती है तह हमारा अंदोलन बड़े पैमाने पर होगा उगर होगा और आधर निये पप्पू यादर जी का साफ निर्दे से कि अधि जब तक पटना सिटी को मैं भैमुक्त आप राध मुक्त नहीं कर देता हूँ मैं चैन से नहीं बैठूंगा और जो भी बैपारी है उनका सुरच्चा के लिए सुरच्चा एक्ट लाए सरकार और जो राज सरकार राध दिन सराब की चर्चा करती है विधान सबा में वह अप राध का भी चर्चा करे और इन सभी जो भी यहां परमोद भागला जी सन्नी जी इन सभी जो भी पाच्छत्याय हुई है